जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, हलषष्ठी व्रत यानी हलछठ व्रत का हिंदू धर्म में विशेष महत्व होता है। यह व्रत सभी पुत्रवती महिलाएं करती हैं। यह व्रत पुत्रों की दीर्घ आयु और उनकी संपन्नता के लिए किया जाता है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि हलषष्ठी व्रत, हलछठ व्रत किस तरह किया जाता है, इसकी पूजन सामग्री क्या है। दोस्तों, हरछठ का त्यौहार भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि को मनाया जाता है। इसे हलषष्ठी, चंदन छठ, तिन्नी छठ, ललही छठ, कमर छठ आदि नामों से जाना जाता है। यह व्रत पुत्रवती स्त्रियां अपने पुत्र की लंबी आयु के लिए करती हैं। ये हरछठ का व्रत बहुत ही नियम के साथ किया जाता है। दोस्तों, धार्मिक मान्यता के अनुसार इसी दिन भगवान कृष्ण जी के बड़े भाई बलराम जी का जन्म हुआ था और बलराम जी का मुख्य शस्त्र हल और मूसल है। इसी कारण इन्हें हलधर के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इस दिन हल की पूजा की जाती है। आपको बता दें, माताएं हलषष्ठी का व्रत संतान की खुशहाली और दीर्घायु की प्राप्ति के लिए रखती हैं और नवविवाहिता स्त्रियां संतान प्राप्ति के लिए यह व्रत करती हैं। दोस्तों, इस व्रत का पालन करने वाली महिलाएं इस दिन हल से जुती हुई बोई हुई सामग्री अर्थात अनाज, फल व सब्जी नहीं खा सकती हैं, ना ही गाय का दूध व घी खाती हैं। व्रत रखने वाली महिलाओं को केवल वृक्ष पर लगे हुए खाद्य पदार्थ खाने की अनुमति होती है। इस व्रत में वही चीज़ें खाई जाती हैं जो तालाब में पैदा होती हैं, जैसे तिन्नी का चावल, केमुआ का साग, पसई के चावल आदि। इस व्रत में गाय के किसी भी उत्पाद जैसे दूध, दही, घी, गोबर आदि का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। हलषष्ठी व्रत में भैंस का दूध, दही और घी का प्रयोग किया जाता है। इस दिन महिलाएं पसही के चावल यानी लाल चावल, महुआ, भैंस का दूध और दही आदि चीज़ें खा सकती हैं। आप नारी का साग भी सेंधा नमक के साथ बनाकर खा सकती हैं और महुआ की चाय भी बनाकर पी जा सकती है।
चलिए अब हम जानते हैं हलछठ व्रत की पूजन सामग्री के बारे में। इसके लिए आपको महुआ के पत्ते, छुई डाली यानी कांस की घास, बेर के पत्ते या महुआ की डाल को किसी गमले में गाड़ लें। इसके अलावा हरछठ व्रत का कैलेंडर आपको मार्केट से मिल जाएगा। साथ ही भैंस का दूध व दही, रोली, हल्दी, एप्पन, पसई के चावल, महुआ, मिट्टी के छोटे छोटे कुल्हड़, सात प्रकार के अनाज, भुना हुआ चना, धान का लावा, धूप, दीपक, घी आदि सामग्री का इस्तेमाल होता है। कहा जाता है कि इस व्रत में पूजा की सभी सामग्रियां छह की संख्या में होनी चाहिए और इस व्रत में हलछठ की कहानियां भी छह की मात्रा में ही सुनी जाती हैं। इस व्रत में महिलाएं प्रति पुत्र के हिसाब से छह छोटे मिट्टी के बर्तनों में सात भुने हुए अनाज या मेवा भरती हैं। चलिए अब हम जानते हैं इसकी पूजा विधि के बारे में। दोस्तों, इस दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर महुआ का दातून करने के पश्चात ही स्नान करना चाहिए। इसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। तत्पश्चात पूजा में लगने वाली सारी सामग्री एक जगह एकत्रित कर लें और उसे गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें। ध्यान रखें, हलछठ पूजा होने तक स्त्रियों को निर्जला व्रत रखना चाहिए। पूजा वाले स्थान को आप भैंस के गोबर से या मिट्टी से लीप लें और इसी पर छुई डाली, झरबेरी, पलास और काशी के पेड़ व महुआ की डाल वाला गमला स्थापित करें और भैंस के गोबर से दीवार पर छठ माता का चित्र बनाएं या फिर आप बाजार से हलछठ माता का कैलेंडर लाकर उसे दीवार पर चिपका लें और उसकी पूजा करें। इसके बाद आप कलश की स्थापना करें। कलश में स्वास्तिक बनाकर जल भरकर कलश में हल्दी, पाड़ी और सिक्का डालकर उसमें पांच आम के पत्ते लगाकर उसे ढक्कन से ढक दें और अष्टदल कमल बनाकर उसके ऊपर स्थापित कर दें। फिर गणेश गौरी की स्थापना करें। इसके बाद मिट्टी के छोटे कुल्हड़ में एप्पन से रंग कर सप्त अनाज भर लें और महुआ के पत्ते या दोने में पसई के चावल, महुआ और भैंस के दही से भरकर उसे पूजा के पास रखें। इसके बाद आप गणेश गौरी का पूजन करें। फिर हलछठ मैया का पूरे विधि विधान से पूजन करें और उन्हें श्रृंगार का सामान जरूर चढ़ाएं। फिर छुई डाली और छोटे छोटे कुल्हड़ की भी पूजा करनी चाहिए। फिर छठ माता की आरती करके हर छठ की कथा सुननी चाहिए। इसके बाद धूप दीप जलाकर हर छठ व्रत की कथा सुननी चाहिए। फिर हर छठ माता की आरती करने के बाद वहीं पर बैठकर महुए के पत्ते पर महुआ का फल, पसई के चावल व भैंस का दही रख कर खाया जाता है। चलिए अब हम सुनते हैं हलषष्ठी व्रत की कथा, जो इस प्रकार है। प्राचीन काल में एक ग्वालिन थी। दरिद्रता के कारण घर घर दूध बेचने को मजबूर थी।
एक दिन उसकी संतान जन्म लेने वाली थी, लेकिन घर में दूध दही बेचने के लिए रखा था। उसने सोचा, अगर बच्चा हो गया तो वह दूध बेचने नहीं जा पाएगी, इसलिए वह घर से दूध बेचने के लिए निकल गई। तो गली गली घूमकर दूध बेच रही थी। अचानक उसे प्रसव पीड़ा हुई तो वो झरबेरी के पेड़ के नीचे बैठ गई। वहीं उसने एक सुंदर से पुत्र को जन्म दिया, लेकिन उसके पास अभी बेचने के लिए दूध दही बचा हुआ था, इसलिए वो अपने पुत्र को झरबेरी के पेड़ के नीचे छोड़कर दूध बेचने के लिए चली गई। दूध नहीं बिक रहा था तो उसने सबको भैंस का दूध बोलकर बेच दिया, लेकिन वह गाय का दूध था। वह हलषष्ठी का दिन था। बलराम जी ग्वालिन के इस झूठ से क्रोधित हो गए। जरबेरी के पेड़ के पास ही एक खेत था। वहाँ किसान अपने खेत को हल से जोत रहा था। तभी अचानक हल ग्वालिन के बच्चे को जा लगा। हल लगने से उसके बच्चे के प्राण चले गए। ग्वालिन झूठ बोलकर दूध बेचकर खुश होते हुए आई तो उसने देखा कि बालक के प्राण नहीं थे। तब ग्वालिन को समझ आया कि उसने गांव वालों के साथ छल किया है, उन्हें झूठ बोलकर भैंस का दूध गाय के दूध के दामों में दिया है, इसीलिए उसके पुत्र के साथ ऐसा हुआ है। ग्वालिन रोती हुई वापस गांव आई। सभी गांव वालों को सच बताया और उनसे माफ़ी मांग ली। साथ ही भगवान बलराम से प्रार्थना की कि आज के दिन तो लोग पुत्र प्राप्ति के लिए व्रत रखते हैं, आप मेरे पुत्र को मुझसे ना छीनें। बलराम जी ने उसके प्रायश्चित को स्वीकारा। इसके फलस्वरूप उसका बेटा तुरंत जीवित हो गया। बोलो हलषष्ठी माता की जय, बोलो बलराम जी की जय। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।